Akashvani Delhi प्रस्तुत करता है विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम Radio Doctor में। दोस्तों, मैं हूं आपके साथ आपके दोस्त विनीता बेदी और आज हम बहुत एक गंभीर विषय जो है जिस पे चर्चा करने जा रहे हैं, लेकिन जितना गंभीर है उतना ही महत्वपूर्ण भी है। कारण हम आ, अपनी इम्यूनिटी को कैसे बेहतर बना सकते हैं, ये सवाल हम सभी के मन में लगातार गूंजता रहता है, घूमता रहता है। और क्यों ना हो, क्योंकि अगर इम्यूनिटी बेहतर है तो स्वास्थ्य अपने आप ही अच्छा रहेगा। क्या कर सकते हैं हम कि डॉक्टर्स के चक्कर ना लगाने पड़े? क्या कर सकते हैं कि हम अपने स्वास्थ्य का ध्यान स्वयं रखें और साथ ही साथ हमें कड़वी दवे दवाइयों का सेवन ना करना पड़े? ये सवाल अगर आपके मन में भी आता है तो आज का दिन है बिल्कुल परफेक्ट आपके लिए, क्योंकि Radio Doctor में आज हमारे साथ एक्सपर्ट हैं Dr. A K Arun homeopath, और आज का हमारा विषय है Homeopathy for Immunity. बहुत बहुत स्वागत है आपका Dr. A K Arun.
धन्यवाद आपका।
सर, जितना मिठास आपकी आवाज़ में है उतनी ही अच्छी मुस्कुराहट है आपकी। ये मैं अपने सभी श्रोताओं को बताना चाहती हूँ ताकि वो ये सोचें, जान लें कि इस कार्यक्रम की शुरुआत कितनी मुस्कुराहट भरी हलों से हुई है आपकी।
रेडियो के बारे में कहा जा रहा है कि रेडियो पर सुनाई नहीं देता, दिखाई भी देता है।
जी।
तो आपकी प्रस्तुति इतनी सुंदर है कि आप दर्शकों को सब कुछ दिखा भी देते हैं।
जी बिल्कुल। और ये भी बताना सबके लिए ज़रूरी है सर कि जितना इम्पोर्टेंट हमारे लिए खूबसूरत दिखना या मुस्कुराते रहना है, उतना ही इम्पोर्टेंट हमारे लिए स्वस्थ रहना भी है। तो आज का जो विषय है कि हम होम्योपैथी के द्वारा अपनी इम्यूनिटी को कैसे बेहतर बना सकते हैं, शुरुआत करते हैं एक छोटे से प्यारे से गीत के साथ, और उसके बाद definitely will talk about it, क्योंकि स्वस्थ रहना हर एक किसी का अधिकार है। और आज हम बहुत भाग्यवान हैं कि आज आप हमारे साथ हैं स्टूडियो में। दोस्तों, आपके मन में कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें two three four two one zero eight zero या two three four two one zero eight four पर कॉल कर सकते हैं, और ना सही कॉल नहीं भी करेंगे तो भी व्हाट्सएप तो भेज ही सकते हैं ना। Nine eight six eight one zero seven zero seven zero ये है हमारा number, nine eight six eight one zero seven zero seven zero. आप इस नंबर पर हमें व्हाट्सएप करके अपनी बात कह सकते हैं डॉक्टर साहब से डायरेक्ट बात करने के लिए। और सर, मैं आपसे ये बात पूछना चाहती हूँ कार्यक्रम की शुरुआत में ही कि जितनी मिठास इस गीत में थी उतनी ही मिठास होती है होम्योपैथी की गोलियों में भी।
ये सिस्टम जो है ना, मीठी गोलियों से बना है।
<laughs>
और हम कहते हैं कि मीठी गोलियों में छिपी सेहत को अगर लोग पहचान जाएं तो एक तो जो इलाज का दर्द है उससे भी बचेंगे और लंबी जिंदगी भी पाएंगे, स्वस्थपूर्ण जिंदगी।
जी बिल्कुल सही कहा आपने। आ, हमारे साथ हमारे एक लिसनर जुड़े हुए हैं, उन्हीं से शुरुआत करते हैं आज के कार्यक्रम की। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार सर, अपना नाम बताएं।
विनीता बेटी जी को रघुविंदर सिंह चट्ठा का नमस्कार।
जी नमस्ते।
सुभाष नगर नई Delhi से बोल रहा हूँ।
जी स्वागत है आपका।
डॉक्टर साहब को सादर प्रणाम।
प्रणाम सर, प्रणाम।
डॉक्टर साहब मेरे दो सवाल हैं।
जी।
पहला ये कि कोरोना टाइम में जिन लोगों की इम्यूनिटी कमजोर हुई थी या कम हुई थी या बहुत कम हो गई थी, वो ये बात तो तय है कि वो बिल्कुल स्वस्थ तो अभी नहीं हुए होंगे, तो उनको होम्योपैथी से इलाज करवाना जरूरी है क्या? नंबर टू, ये जो आजकल ह्यूमिडिटी हो रही है, बार बार मौसम चेंज हो रहा है, इसमें जो हमें अपनी लाइफ स्टाइल और डाइट में किस तरह से चेंज करना चाहिए और हम होम्योपैथी की दवाई कौन सी खानी चाहिए, कृपया बताने का कष्ट कीजिएगा।
रघुविंदर जी जी, कोरोना के समय तो हमने बहुत दुख झेले, पूरी दुनिया ने दुख झेला और उसका जो दर्द है मुझे लगता है सदियों तक लोग याद रखेंगे। लेकिन कोरोना के दौरान वे बड़े खुशकिस्मत लोग थे जिनकी इम्यूनिटी बहुत अच्छी थी। इम्यूनिटी देखिए कोई बहुत ऐसी सब्सटेंशियल सी चीज़ नहीं है कि कोई कहीं से लेकर जमा कर ले, ये सतत प्रयत्न से जमा की जाती है। हम जो अपनी दिनचर्या में जितने स्वस्थपूर्ण चीज़ें शामिल करते हैं, इम्यूनिटी उसी से बनती है। और दुर्भाग्य ये है कि एक बीमारी का झोंका या झटका उसको बर्बाद करके चला जाता है। तो उसको बचाए रखने की सबसे बड़ी जिम्मेवारी हमारी है, क्योंकि हमारी इम्यूनिटी हम ही बनाते हैं हमारे शरीर में। ये कहने को हम लोग जब इम्यूनिटी को क्लासीफाई करते हैं तो उसमें कहते हैं कि कुछ जन्म से इम्यूनिटी हमारे बॉडी को मिलती है, लेकिन वो इम्यूनिटी उतनी कारगर नहीं होती। उसको आप मजबूत करते हैं जब आप अपने जीवन में रोजमर्रा के जीवन में स्वस्थपूर्ण गतिविधियां करते हैं, खान पान, आपका रहन सहन, आपका व्यायाम, ये सब चीजें इसमें काम करती है। उस समय जिन लोगों की इम्यूनिटी कमजोर हुई है उसको भी गेन करने का यही तरीका है कि आप स्वास्थ्यपूर्ण जीवन शैली अपनाएं। देखिए दवाएं तो इम्यूनिटी को बर्बाद करती हैं। मैं जो एंटी मेडिसिन है उसकी बात कर रहा हूँ। जितनी भी anti medicine, antibiotic, anti cough, anti phlegmatic, anti haemorrhagic, सारी दवाइयां इम्यूनिटी को खराब करती हैं। इसलिए एंटी मेडिसिन से जितना बचा जाए और जितनी नेचुरल दवाइयां हैं उसका सेवन किया जाए। लेकिन दवाइयां तो उसी समय आप सेवन करेंगे ना जब आपको कोई तकलीफ हो, बीमारी हो। अकेली इम्यूनिटी के लिए कोई दवाई की जरूरत नहीं है। उसके लिए आपके पास जो खान पान है, प्रकृति ने तमाम जो चीज़ें दी है, जितने एंटीऑक्सीडेंट्स वाले फूड्स हैं, मौसमी फल हैं, सब्जियां हैं, अगर आप उसको और सूक्ष्म स्तर पर जाएंगे तो ड्राई फ्रूट्स हैं, ये सब चीज़ें आप नियमित रूप से अपनी क्षमता के अनुसार सेवन करें, आपकी इम्यूनिटी बनती रहेगी। दूसरा जो सवाल है कि लाइफ स्टाइल और उसकी दवाओं की बात की, लगभग उसका जवाब मैंने पहले ही बात सवाल के जवाब के क्रम में दे दिया। उसके लिए आपको थोड़ा सा जीवन शैली में सुधार लाना है। सुबह जग जाइए, समय से सो जाइए, छः से सात घंटे की नींद सुनिश्चित कीजिए, दो से ढाई लीटर पानी नियमित अपने भोजन के साथ लेते रहिए और सुपाच्य भोजन करिए। आप यकीन माने आपको किसी दवा की जरूरत नहीं है।
बहुत सही बात कही आपने सर कि अगर अपने भोजन का ध्यान रखेंगे तो अन्य किसी चीज़ की आवश्यकता क्या, किसी से डरने की भी ज़रूरत नहीं। एक और कॉलर हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो जी, नमस्कार।
हेलो, नमस्कार जी, नमस्कार।
बताएं।
डॉक्टर साहब को नमस्कार।
नमस्कार सर।
डॉक्टर साहब जी, मैं महाराष्ट्र से बोल रहा हूँ, नवी मुंबई सानपाड़े से।
जी।
आ, मेरी एज है, मेरा नाम है सदाशिव पालकर।
नाम बताएं सर। सराजू बालकर जी।
मेरा सवाल है कि मेरी एज अभी सिक्सटी सेवन रनिंग चल रही है और मैं ब्लाइंड पर्सन हूँ, लेकिन मुझे किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं।
जी।
मुझे मैं सुबह एक आधा घंटा व्यायाम करता हूँ, खाने पीने में, चलने में कोई घुटने में दर्द भी ऐसा कुछ नहीं है, एकदम फर्स्ट क्लास है। लेकिन फिर भी इम्यूनिटी कंपलसरी ऐसी रहने के लिए मुझे क्या करना चाहिए, प्लीज जरा बता दीजिए।
क्या बात है, देखिए आप तो मिसाल हैं और हम समझते हैं कि हमारे आप ब्रांड एम्बेसडर भी बन सकते हैं। जो लोग स्वस्थ रहना चाहते हैं चुनौतीपूर्ण जीवन के बावजूद, प्रकृति के द्वारा जो हमें शरीर मिला है, जिस रूप में भी मिला है, हम उसी रूप में बेहतर जीवन जी सकते हैं, लंबे समय तक जीवन जी सकते हैं। मैंने आपको बहुत साफ साफ बताया कि आप नियमित व्यायाम कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है।
जी जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, सुबह शाम डेली,
भोजन आपका भोजन आपका नियंत्रित होगा निश्चित रूप से जब आप नियमित व्यायाम कर रहे हैं, तो आपको तो जरूरत ही नहीं हमारे सलाह की।
बिल्कुल घर का खाना।
बस आप तो विनीता जी द्वारा बजाए गए गाने सुनिए और खुश रहते हैं, <laughs> खुश रहिए।
नहीं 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 सर, फिर भी आपकी सलाह तो बहुत जरूरी है लाइफ के लिए। अभी अभी फिलहाल तो डॉक्टर की और आयुर्वेद, एलोपैथी जो भी है उसकी जरूरत है सबको कम से कम।
देखिए मैं तो आपसे ऊर्जा ले रहा हूँ, मुझे तो लगता है कि आपकी बातें सुनकर आ, मेरे साथ कई सारे करीब करोड़ों श्रोता हैं इस प्रोग्राम के, वो सब चार्ज हो रहे होंगे।
हाँ जी,
आ, सच मैं मैं सच बोल रहा हूँ कि आप बिल्कुल स्वस्थ हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल सर, हाँ जी।
आ, मैं मेरी दुआ है कि आप ऐसे ही स्वस्थ रहें और बेहतर अच्छे अच्छे काम करते रहें, खान पान ठीक रखें। ये कार्यक्रम तो रोज होता है, अगली बार फिर मिल लेंगे, फिर कुछ आपकी समस्या होगी तो उसका समाधान बता देंगे, यदि समस्या होगी तो।
यदि यदि समस्या होगी, यदि <laughs> जी।
मुझे लगता नहीं कि होगी।
वैसे भी ये वाली बात तो मैं बिल्कुल आपकी सही मानती हूँ डॉक्टर साहब कि यदि हम अपनी नियमित जीवन शैली को दिशा में रखें और साथ ही अपने खान पान का ख्याल रखें तो शायद हमें इस तरह की किसी सलाह की आवश्यकता ही नहीं रहेगी। तो self discipline is the most important thing I think.
बिल्कुल
एक संदेश आया हमारे पास अनिल यादव जी का बड्डूपुर अंबेडकर नगर से। वो ये कहते हैं हमारे बच्चे के पूरे शरीर में खुजलाहट रहती है, उसकी उम्र लगभग साढ़े चार साल की है, होम्योपैथिक में उसका कोई इलाज हो तो बताइए।
जी, मुझे लग रहा है कि वो शायद एक ऐसी इम्यून रिलेटेड डिजीज़ की तरफ इशारा कर रहे हैं जिसको हम लोग अर्टिकेरिया बोलते हैं, रिएक्टिव अर्टिकेरिया की तरफ शायद वो इशारा कर रहे हैं, जो इस मौसम में बच्चों को या बड़ों को सबको हो रहा है। तो उसके लिए तो आपको आ, हमारे जितने भी Delhi में फैले हुए Delhi सरकार के, भारत सरकार के होम्योपैथिक औषधालय हैं, वहाँ जाकर आपको नियमित थोड़ी दवाई लेनी पड़ेगी, क्योंकि इसमें हमारे शरीर में आईजीई लेवल काफ़ी बढ़ जाता है, यानी कि बॉडी का जो डिफेंस का जो कैपेबिलिटी है वो घट जाता है। शरीर के अंदर कोई ना कोई एलर्जन प्रवेश कर जाता है, उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी जल्दी से एंटीबॉडी बना नहीं पाती और वो रिएक्ट करता है। रिएक्शन दो तरह के होते हैं, या तो चमड़े पे होगा या फिर जुकाम के माध्यम से नाक में होगा। तो इन दोनों ही परिस्थितियों को हम लोग अर्टिकेरिया या फिर एलर्जिक राइनाइटिस या फिर एलर्जिक डिजीज कहते हैं। उसके लिए तो आपको आपको पता है कि होम्योपैथी तो टेलर मेड सिस्टम है, यानी कि आपके शरीर के कपड़े आपके नाप से बनाए जाएंगे, रेडीमेड हमारे यहाँ होता नहीं। तो बेहतर है आप किसी अच्छी डिस्पेंसरी में जाएं, निःशुल्क चिकित्सक चिकित्सालय हमारे काम कर रहे हैं सारे बड़े अस्पतालों में और सारे वार्ड में। वहाँ से आप अपने बच्चे के लिए एक अच्छी सी दवा लिखवा लें और उसका निःशुल्क उसकी डोज भी प्राप्त कर लें और लेते रहें।
जी बिल्कुल खूबसूरत सलाह दी आपने। अच्छा, एक महत्वपूर्ण प्रश्न, वो जो है ना सर, इन्होंने अपना नाम नहीं लिखा है हमारे लिसनर ने, लेकिन प्रश्न इन्होंने पूछा है कि इमोशनल इम्यूनिटी को कैसे मजबूत किया जा सकता है।
ये बहुत गंभीर सवाल है और मुझे मैं मैं सोच रहा था कि शायद ये सवाल नहीं आएगा, लेकिन ये आया। <laughs> आ, बहुत ज़रूरी सवाल है।
जी
इमोशनल इम्यूनिटी बहुत अहम रोल प्ले करती है।
जी
हमारे बहुत सारे ऐसे लिसनर्स होंगे, हमारे बहुत सारे कलीग्स हैं। मैं आपको एक छोटी सी घटना बताता हूँ, मेरी क्लिनिक की घटना है कि हमारे पास एक अल्सरेटिव कोलाइटिस का मरीज आया और उसको क्लिनिक में ही खून की उल्टी हो गई, करीब एक से डेढ़ लीटर खून की उल्टी हो गई। उसको देखकर बाकी के सारे मरीज कांप गए, घबरा गए, लेकिन जिस तरह से मैंने उनको मैनेज किया, समझाया कि ये कोई खास बात नहीं है, और फिर खून उनकी सफाई हो गई और उसके बाद से पाँच से छः मिनट लगे और वो धीरे धीरे सब नॉर्मल हुए। तो ये जो बहुत हमारी जो भावनाएं हैं, उन भावनाओं को नियंत्रित करना, ये इमोशनल इम्यूनिटी का हिस्सा है। अगर हम अपनी भावनाओं पर नियंत्रण नहीं पाते तो आप देखते होंगे कि कोई भी ऐसी दुख दुखदाई घटना से व्यक्ति रोने लगता है, मूर्छित हो जाता है, बेहोश हो जाता है या गुस्से में कांपने लग जाता है। तो ये सब चीज़ें हमारे इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होने की वजह से होती है। वो एक अभ्यास की चीज़ है। जैसे कि तमाम फिजिकल इम्यूनिटी भी अभ्यास की चीज़ है, वैसे ही इमोशनल इम्यूनिटी भी अभ्यास की चीज़ है। आपको हर सुख दुख के रास्ते से गुजरना चाहिए, आप उसको अवॉइड मत कीजिए। मैं देखता हूँ कि हमारे यहाँ कई ऐसे लोग हैं जो छिपकली से डर जाते हैं, महिलाएं हैं या बच्चे हैं, घर में कोई छिपकली दिख जाए, कोई मेढक दिख जाए तो डर जाते हैं। आपको उसका सामना करना चाहिए, वो भी जीव है, हाँ, वो कोई घातक जीव तो है नहीं। तो इस तरह से धीरे धीरे आप जब अपने हौसले को मजबूत करते चले जाते हैं तो आपकी इमोशनल इम्यूनिटी इस्टेब्लिश्ड होती है, आप अंदर से मजबूत होते हैं, फिर तो आपको कोई डरा भी नहीं सकता, चाहे आप अंधेरी रात में जंगल में न क्यों चले जाएं। तो ये बहुत छोटा सा एक अभ्यास आप अपनी जीवन में रोजाना करें तो आप इमोशनल इम्यूनिटी पा सकते हैं।
जी, और एक और अभ्यास है जो लगातार मुझे लगता है करते रहने से हम लोग काफी स्वस्थ रहते हैं और ना केवल हम खुद स्वस्थ रहते हैं बल्कि हमारे सामने वाले भी व्यक्ति स्वस्थ रहते हैं। और वो जो अभ्यास है ना सर, वो आपकी पसंद के गीत में छिपा हुआ है। जो दोस्तों आप जुड़े रहिए हमारे साथ कार्यक्रम Radio Doctor में।
क्या बात,
हमारे साथ हैं आज Expert Dr. A K Arun. और जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि एक और अभ्यास है जो हमें निरंतर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित भी करता है, हमारी मेंटल हेल्थ के साथ साथ सामने वालों की हेल्थ का भी भरपूर ख्याल रखता है, मुस्कुराहट।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
आप हैं कार्यक्रम Radio Doctor में मेरे यानी कि विनीता बेदी के साथ, और आज हमारे साथ इस कार्यक्रम में Expert हैं Dr. A K Arun, homeopath. और आज का हमारा विषय है कि होम्योपैथी के द्वारा इम्यूनिटी को बेहतर हम कैसे बना सकते हैं। तो पुनः स्वागत है आपका डॉक्टर साहब।
धन्यवाद आपका।
जी, हमारे साथ डॉक्टर साहब लाइन पर जुड़े हुए हैं हमारे एक श्रोता। हेलो जी, नमस्कार।
हेलो। हाँ नमस्कार जी मैडम जी, ऐसा है मैं पैरालाइज इंसान हूँ, क्या होम्योपैथिक दवा काम करेगी मुझे?
जी जी,
आ, क्या बताया,
आपकी दवा काम करेगी तो बता दीजिए सर जी।
आ, क्या बताया आपने? आप किस चीज़ के लिए दवा काम करने की?
पैरालाइज।
पैरालिसिस के लिए जरूर काम करती है।
पैरालिसिस है।
देखिए, इसमें आपको फिजियोथेरेपी और होम्योपैथी दोनों को मिलाकर थोड़ा इंतजार करिएगा, निश्चित रूप से काम करती है। मैंने खुद इसको अनुभव किया है, इसके अच्छे रिजल्ट्स आते हैं।
दोस्त अपना नाम बताएंगे आप प्लीज?
मेरा नाम रामकेश चौधरी है।
राम जी चौधरी जी, आ, ये वाली बात तो डॉक्टर साहब ने बहुत सटीक कही है कि आप यदि फिजियोथेरेपी करवाएं साथ साथ होम्योपैथिक दवाई लें तो आपके स्वास्थ्य में तुरंत सुधार होगा।
जी।
तो आई होप आप इस बात को अमल करेंगे। तो डॉक्टर साहब हमारे एक और श्रोता हैं जो लाइन पर हैं। हेलो जी, प्रणाम, नमस्कार।
हाँ जी प्रणाम। जी मैं सतीश कुमार पांडे दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट से बात कर रहा हूँ।
जी।
जी डॉक्टर साहब प्रणाम।
प्रणाम सतीश जी।
डॉक्टर साहब मेरा क्वेश्चन है कि मेरा उम्र बत्तीस साल है और मेरा कि वेट नहीं बढ़ता है, वेट मेरा बहुत कमती है और हम मांस मछली का सेवन नहीं करते हैं, शुद्ध शाकाहारी हैं।
जी। जी।
इसके लिए कोई उपाय बताइए कि मेरा वेट थोड़ा बढ़ जाए।
कितना वजन है? बत्तीस साल की उम्र बताई आपने, वजन कितना है अभी?
तिरपन चौवन किलो होता है।
तो बहुत थोड़ी सी वजन की और ज़रूरत है। मुझे लगता है प्रोटीन बढ़ा लें खाने में और मेटाबॉलिज्म ठीक रहेगा अगर, तो निश्चित रूप से आपका वजन, एडिक्वेट वजन जो है बढ़ जाएगा। आपकी हाइट कितनी है?
हाइट पाँच फुट चार इंच।
पाँच फीट चार इंच, तो साठ चौंसठ किलो आपका वजन होना चाहिए। थोड़ा और बढ़ा लें आप, चार पाँच किलो तो खाने से ही बढ़ेगा। बहुत ज़्यादा चर्बी वाली चीज़ें मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। प्रोटीन वाली चीज़ें, दालें हैं और सोयाबीन है, प्रोटीन वाली जितनी भी चीज़ें हैं उसको आप नियमित सेवन करें। और बहुत ज़्यादा वजन ना ही बढ़ाएं तो अच्छा है, लेकिन दो चार किलो तो बढ़ा ही लें, वो बढ़ जाएगा।
जी।
उसके लिए आपको किसी दवा की और किसी स्टेरॉइड्स की जरूरत नहीं है। धन्यवाद।
जी डॉक्टर साहब, ठीक है डॉक्टर साहब, प्रणाम, थैंक यू.
धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए दोस्त। और आ, आ, सर एक मैसेज आया है राजू कश्यप का मुरादाबाद से। उन्होंने ये पूछा है कि कई बार आ, मदिरा सेवन की आदत लोगों को पड़ जाती है, तो क्या होम्योपैथिक में इसे छुड़ाने की भी कोई दवाई आती है?
कहावत है कि गालिब ने लिखा था कि जिंदा रहने के लिए कोई रोग चाहिए, और उसके लिए उन्होंने शराब की बात की थी। लेकिन वो ये ये उम्दा किस्म के शायर होते थे और ये शराब के बहाने बहुत सारी बातें कहते थे। ये सूफियाना अंदाज होता है कहने का। देखिए, शराब एक तो बहुत गंदी लत है, जिस तरह से आपने उसको अपने जीवन में जोड़ा है वैसे ही उसको हटाइए, उसके लिए कोई दवाई नहीं होती। और दवाओं के चक्कर में मत पड़िए, एक शराब के चक्कर में दूसरा शराब शुरू ना कर दीजिए, पहली बात। दूसरी बात कि एडिक्शन जो होता है वो एक अलग चीज है। अगर व्यक्ति इतना ज्यादा उसका सेवन करने लग जाए कि उसके बिना वो रह ही ना पाए और उसके शरीर में बहुत सारे नकारात्मक लक्षण आने लगे, तो उसको हम लोग एडिक्शन कहते हैं। और उसके लिए फिर डी एडिक्शन सेंटर बने हुए हैं, वहां पर दवाइयां भी दी जाती हैं, रिहेबिलिटेशन के दूसरे प्रयोग भी किए जाते हैं, काउंसलिंग भी की जाती है। तो आप दवाई से उसको मत छोड़ें, आप पहले अपने दिल से कहिए कि तुमको शराब छोड़ना है कि नहीं। अगर आपका दिल कहता है कि हाँ जी छोड़ना है, तो अभी इसी वक्त उसको उठा के बोतल फेंकिए और शराब आपकी छूट जाएगी। नहीं तो जिंदगी में कई ऐसे झटके आएंगे जो आपको बर्बाद कर देगी और शराब भी छुड़वा देगी। उस स्थिति तक जाने से पहले ही आप शराब छोड़िए, इसके लिए कोई दवाई के चक्कर में ना पड़िए।
डॉक्टर साहब, एक संदेश हमें मिला है उदय का औरंगाबाद बिहार से। इन्होंने कहा है कि मेरी माँ की आयु 50 साल है और वो 12 साल से रूमेटॉइड आर्थराइटिस उन्हें है। एलोपैथिक मेडिसिन से उनका पेट खराब हो जाता है और उनकी नींद डिस्टर्ब हो जाती है। क्या होम्योपैथिक में इसका ऐसा कोई इलाज है? अगर है तो कोई अच्छा डॉक्टर या क्लिनिक बताइए।
देखिए, बिहार गया के बारे में मैं ज़्यादा नहीं बता सकता। वहाँ जो हेल्थ सिस्टम है उसमें निश्चित रूप से जिला स्तर पर कोई ना कोई अच्छे चिकित्सक होंगे, पता कर लें। नहीं तो आप गूगल पे सर्च करके मुझे भी आप लिख सकते हैं, मैं आपको अपनी तरफ से निःशुल्क सेवाएं दे सकता हूँ। रूमेटॉइड आर्थराइटिस 12 साल से है तो वक्त तो लगता है, और ये एक ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है। ऑटोइम्यून डिसऑर्डर में हमारे शरीर की जो प्रतिरक्षा प्रणाली है, जिस पर हम अभी बात कर रहे हैं, वो काम करना कम कर देती है। उसको एक्टिवेट करना बहुत ज़रूरी है और वो संभव है होम्योपैथिक दवाओं से। आप गूगल पे मुझे सर्च कर लीजिएगा और अपनी समस्याएं लिख के भेजिएगा, मैं आपको अपनी तरफ से मुफ्त सलाह देने की पूरी कोशिश करूंगा।
मनोहर लाल गांधी चाणक्य चौक गाजियाबाद से कह रहे हैं, हर रोग की दवा है मुस्कुराहट। बहुत सही बात की है आपने। डॉक्टर साहब से हमारा एक सवाल है, अक्सर स्वास्थ्य खराब होने से चेहरे की मुस्कुराहट गायब हो जाती है, मन में घबराहट और चिंता उत्पन्न होती है, इसके बारे में कृपया इलाज बताइए।
देखिए, मुस्कुराहट तो दो तीन चीज़ों पर निर्भर करती है। एक तो आपकी परिस्थितियां कितनी आपके अनुकूल हैं, दूसरा आपका सेहत, आपकी सेहत कितना आपके साथ है, और तीसरी चीज़ की कोई ऐसी बड़ी समस्या जो आपके मन को दबाव में न डाले। ये सारी परिस्थितियां अगर आपके अनुकूल है तो आपकी मुस्कुराहट होती है। और विनीता जी ने इतना खूबसूरत गाना सुना दिया, वो गाना अपने आप में एक मैसेज भी है। मैं आपको एक दो, दो लाइनें किसी शायर की है पढ़ के सुना देता हूँ कि किसी क्यों क्यों किसी और की मुट्ठी से फिसलने जाएं, जिंदगी रेत नहीं है कि बिखरने जाएं, रोज लिखना है खुशी और वही पढ़ना है, कौन तकदीर पढ़े और समझने जाए।
क्या बात है,
आप अपनी ज़िंदगी को अपने हाथों से संवारिए। बेहतरी के, खूबसूरती के, सुकून के बहुत सारे मौके आपके आसपास बिखरे हैं, उनको समेटिए और ज़िंदगी को सुरमा बनाइए।
बहुत सुंदर। Dr. A K Arun, ये तो कमाल है कि ना केवल आप मीठी गोलियों से लोगों का इलाज करते हैं बल्कि इतनी खूबसूरत शायरी से सबका मन भी बहलाते हैं और मोटिवेट भी करते हैं। तो बहुत आपसे तो प्रभावित हो रही हूँ मैं, और इस वजह से भी कि हमारे जितने भी श्रोता हैं, जितने भी प्रश्न हैं उनके मन में, हर एक का निवारण आप बहुत ही सहज ढंग से कर रहे हैं। तो हमारे एक श्रोता हैं जो इस समय हमारे साथ फोन लाइन पे जुड़े हुए हैं। हेलो जी, नमस्ते, बताइए अपना नाम बताइए सर।
जी नमस्कार। हाँ, मैं लखनऊ से राजा बात कर रहा हूँ।
जी कहिए।
जी डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार सर।
डॉक्टर साहब, हमारे पिताजी के अभी एक हफ्ते से कान में काफ़ी जो है दर्द महसूस होता है, चिलकन महसूस होती है और कुछ सुनने में इसे प्रॉब्लम होने लगा है। तो इसके बारे में हम मतलब यहाँ दिखाए हैं तो कोई फ़ायदा नहीं हो पाया है।
जी।
तो हम आपसे जानना चाहते हैं कि ये कान में जो दर्द पैदा हुई है और सुनने में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं?
पिताजी की उम्र कितनी है?
ये साठ साल है।
साठ साल है। देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि या तो अगर कान के डॉक्टर ने देखा है, मशीन से जांच किया है तो शायद उन्होंने बताया होगा, या तो वैक्स, सबसे ज़्यादा मात्रा में वैक्स जो कान में काफ़ी चूंकि उम्र दराज है इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कान में वैक्स की वजह से सुनने में दिक्कत होती है।
जी जी।
अगर सुनने में दिक्कत के साथ साथ कोई दर्द हो रहा है या किसी तरह का भारीपन है सर में, हाँ, तो ये तो दिखाने की ज़रूरत है।
दर्द बहुत है, हाँ, काफ़ी दर्द हो रहा है।
देखिए, ये तो रेडियो के कार्यक्रम से तो बात बनेगी नहीं। आप एक अच्छे ईएनटी से कान की जांच करवा लें, उसकी ऑडिबिलिटी की जांच हो जाएगी, उसके अंदर कोई फॉरेन मैटर या या वैक्स वगैरह अगर जमा पड़ा है तो शायद उसकी क्लीनिंग करने से कुछ फ़र्क पड़ जाएगा। आप मेरी सलाह माने, आप किसी अच्छे ईएनटी एक्सपर्ट से सरकारी अस्पताल में दिखा लें, मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ समाधान आ जाएगा।
डेफिनेटली, क्योंकि हर बात आप बिल्कुल सही कह रहे हैं सर कि हर बात कई बार हम फ़ोन पर चाह कर भी नहीं बता पाते हैं। तो कुछ चीज़ों के लिए दोस्तों ज़रूरी है कि हम अपना चेकअप करवाएं और डॉक्टर को दिखाएं ताकि जो भी एक्सपर्ट हमें सलाह दें वो हमारे काम आ सके। हमारे साथ फ़ोन लाइन पर एक और श्रोता जुड़े हुए हैं सर, एक बार इनसे भी बात कर लेते हैं। हेलो जी, नमस्ते।
हेलो, नमस्कार। मैं डॉक्टर साहब से एक चीज़ जानना चाहता था, ये रतौंधी का भी इलाज है इस होम्योपैथिक में?
जी बिल्कुल इलाज है, लेकिन आपने नाम नहीं बताया। आप नाम बताते तो इतने सारे करोड़ों लोग जान भी लेते आप कहाँ से बोल रहे हैं, कौन बोल रहे हैं।
सुनील सुनील जुनेजा बोल रहा था, लक्ष्मी नगर Delhi से।
जी जुनेजा जी, रतौंधी का इलाज है, लेकिन वही है कि इसके पूरी केस हिस्ट्री समझनी पड़ेगी। और मुझे लगता है Delhi में कई अच्छे अस्पताल हैं, कई हमारे दो दो मेडिकल कॉलेज हैं सरकार के, आप वहाँ आ जाएं, वहाँ के आंखों के आंख डिपार्टमेंट में जो भी हमारे एक्सपर्ट बैठे होंगे उनसे बात कर लें, नहीं तो आ, मुझे मेल करते हैं doc Arun to Gmail dot com पे, या फिर हमारे स्टूडियो को बताएं, हम लोग आपकी पूरे विस्तार से आपकी बीमारी को समझ के आपको सलाह दे सकते हैं।
जो होम्योपैथिक का जो सबसे बड़ा हॉस्पिटल जो आंखों का, उसमें कहाँ कहाँ पे पड़ेगा दिल्ली में?
जी, Nehru Nehru medical college defence colony में है और B R Sur medical college Dhaula Kuan के पास है। दोनों जगह आंखों के डिपार्टमेंट हैं, अच्छे हमारे एक्सपर्ट्स वहाँ अवेलेबल हैं, तो आप वहाँ जाएं, वहाँ पर जांच भी हो जाएगी और सलाह भी आपको दी जाएगी।
धौला कुआं में कहाँ बताया आपने?
धौला कुआं में मोती बाग वो गुरुद्वारे के पास ही है, आप जाएंगे पूछेंगे, बहुत फेमस है, पता चल जाएगा।
जी बहुत शुक्रिया आपका दोस्त हमारे साथ जुड़ने के लिए, और बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब ये इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमारे तमाम दोस्तों को देने के लिए।
ठीक है, thank you.
एक और बड़ी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो देने की ज़रूरत है Radio Doctor में, वो ये है कि मुस्कुराहट।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
आप हैं प्रोग्राम Radio Doctor में मेरे यानी कि विनीता बेदी के साथ, और आज Radio Doctor में हमारे साथ हैं doctor A K Arun, expert homeopath. स्वागत है एक बार पुनः आपका सर इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद विनीता जी।
जी हाँ, हमने अपने सभी दोस्तों को याद भी दिला दिया कि वो सुन रहे हैं Radio Doctor विशेष फोन इन कार्यक्रम, यानी कि इस कार्यक्रम में फोन करके वो हमसे बात कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में फोन करके वो अपनी कोई समस्या हो उसका निदान हासिल कर सकते हैं और होम्योपैथिक से अपनी इम्यूनिटी को कैसे बढ़ाया जा सकता है, आज इस सवाल का जवाब वे स्वयं homeopath doctor A K Arun से ले सकते हैं। हमारे फोन नंबर हैं two three four two one zero eight zero और two three four two one zero eight four. दोस्तों आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं nine eight six eight one zero seven zero seven zero पर। और व्हाट्सएप से डॉक्टर साहब याद आया कि एक मैसेज आया हुआ है नितिन ढोकणे, पूनम नितिन ढोकणे का, बुल्ढाया महाराष्ट्र से। उन्होंने ये कहा है कि हमारा बेटा है जिसकी उम्र दो वर्ष है, उसका सिर हमेशा तेज गर्म रहता है, इस विषय में कुछ सलाह दीजिए।
हम्म ये एक तरह का सिंड्रोम है। अगर ये लंबे समय से है तो इसकी तो जांच होनी चाहिए। खास करके सर गरम बराबर बन, होना एक यूजुअल सी चीज़ तो नहीं है, लेकिन अगर उसके साथ कुछ और लक्षण हैं, जैसे सर दर्द है या उसके साथ डिस्कम्फर्ट है या उसके साथ उनकी आंखों पर कोई दबाव पड़ रहा है, तो इसकी जांच होनी चाहिए। निश्चित रूप से जो पीडियाट्रिक न्यूरोलॉजी के डॉक्टर्स हैं वो उसकी जांच करके सर के अंदरूनी स्थितियों का अंदाजा लगा लेंगे और अगर कुछ डायग्नोस होता है तो फिर उसका इलाज करने की जरूरत है, क्योंकि टेम्परेचर हमारे शरीर में किसी भी भाग में अगर लोकलाइज्ड रूप से भी अगर वो रेज्ड है, बढ़ा हुआ है, तो निश्चित रूप से वो अलार्म है और उसको निदान की जरूरत है, यानी कि उसके डायग्नोसिस की जरूरत है। एक बार डायग्नोस हो जाए तो फिर हम लोग आपको सलाह दे सकते हैं। एक छोटी सी बात मैं आपको बताना चाहूंगा, खास करके होम्योपैथी के संदर्भ में, चूंकि हम लोग होम्योपैथी इम्यूनिटी की, की बात कर रहे हैं। देखिए, हमारे शरीर को प्रकृति ने इस तरह से सजा कर संवार कर भेजा है कि हम ताउम्र बिना किसी दवा के रह सकते हैं। लेकिन इतना इंटरवेंशन है फॉरेन मैटर्स का, इतना इंटरवेंशन है हमारे द्वारा पॉल्यूटेड एनवायरनमेंट में उत्पन्न परिस्थितियों का कि कुछ न कुछ बीमारियां लग जाती हैं। ऐसे में दूसरी वजह है कि हम अनावश्यक जो गैर जरूरी दवाइयां हैं उसको खाकर भी अपनी इम्यूनिटी बिगाड़ते हैं। तो मेरी सलाह यह है कि होम्योपैथी बहुत ही सूक्ष्मतम स्तर पर दवाओं के मॉलिक्यूल्स को लेकर तैयार की जाती है, इसलिए इसमें फॉरेन मैटर तो लगभग न के बराबर होता है। एक मैसेज के रूप में, कोडेड मैसेज के रूप में दवाइयाँ होती है, वो आपके शरीर में कोई विकृति नहीं छोड़ती, आपके शरीर में कोई भी रेजिड्यू नहीं छोड़ती, जिसकी वजह से आपकी इम्यूनिटी वैसे ही इंटैक्ट रहती है। तो हर छोटी बात के लिए मेरी सलाह है, छोटी या बड़ी बात के लिए आप होम्योपैथी ट्राई करें, होम्योपैथी के अच्छे डॉक्टर से मिलें और अपने शरीर को इम्यून रखें।
डॉक्टर साहब, एक श्रोता हमारे साथ जुड़ी हुई हैं।
हेलो, नमस्कार जी।
हेलो,
नमस्कार जी।
हाँ, मैं धर्मवीर गांधीनगर Delhi से बोल रहा हूँ जी।
जी धर्मवीर जी, नमस्ते जी।
डॉक्टर साहब नमस्कार। डॉक्टर साहब, जैसे मैं खुद एक्सपीरियंस देख रहा हूँ कि अपने पास अपना कॉन्फिडेंस, हौसला रहे तो इम्यूनिटी तो हमारी बड़ी ही रहती है, हम डाउन नहीं होने देते, तो इसलिए हमारे को कुछ महसूस नहीं होता। ये हमारा एक्सपीरियंस है। मैं एक सवाल रखना चाहूँगा आपके पास कि ये हरप्रीत जो होता है, जिसको बोलते हैं मकड़ी मली गई, तो डॉक्टर साहब इसका होम्योपैथिक में कितना कारगर इलाज है?
जी।
क्योंकि ये बीमारी ऐसी होती है कि जहाँ दाना हुआ फटा, दूसरी जगह फैलता चला जाता है, और अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है। इसके बारे में बताएं।
जी हाँ, हर्पीस एक वायरल रोग है और हर्पीस के कई वैरायटीज हैं। हर्पीस जॉस्टर सबसे कॉमन है। निश्चित रूप से ये खास किस्म का सूक्ष्मतम वायरस कभी भी शरीर के किसी भी वाइटल ऑर्गन पर अटैक कर देता है। आप देखते होंगे कि ये आमतौर पर महिलाओं को उनके शरीर के जैसे वक्ष के आसपास, कभी कभी इंटरनल पार्ट पे, या पुरुषों को आंख के पास, कान के पास, नाक के पास, लिप्स के कर्व के पास, ऐसी वाइटल जगहों पे अटैक कर देता है। तो इससे बचने के लिए तो फिलहाल मैं कुछ ऐसे सलाह नहीं दे सकता, क्योंकि ये मालूम नहीं कब कहाँ आके अटैक कर जाए। बहुत ही सूक्ष्मतम तरीके से ये होता है। बस यही कह सकता हूँ कि अगर आपकी इम्यूनिटी ठीक रहेगी, अगर आपके बॉडी में एक अच्छा टॉलरेंस है, एक अच्छा रेसिस्टेंस है, तो आप इसका बेहतर मुकाबला कर सकते हैं। होम्योपैथी बेहतर इलाज है। हमारे पास कई सारे तरह के केस आते हैं, कई दस साल से एलोपैथी लेने के बाद आते हैं। वैसे में हम देख रहे हैं कि होम्योपैथी उनको ठीक रखती है। कुछ एक उदाहरण ऐसे हैं जहां पर दिक्कतें होती हैं, लेकिन उसकी और भी कई वजह हैं, कोमॉर्बिडिटी उसकी वजह होती है। उन सब चीज़ों को आपका चिकित्सक अगर समझदार है, जानकार है, अनुभवी है, तो वो उन सब चीज़ों को डील कर सकता है। निश्चित रूप से आप हर्पीस के लिए किसी अच्छे जानकार होम्योपैथ के पास जाएं, निश्चित रूप से आपको उसका इलाज मिल मिलेगा।
जी डॉक्टर साहब, एक मैसेज आया हमें राकेश कुमार सोनी, उत्तर प्रदेश बस्ती जिला से। वो ये कहते हैं कि उन्हें स्किन स्पेशलिस्ट ने आर्कटिक एरिया बताया है और काफी दिनों से उनकी दवाई चल रही है, तो वो जानना चाहते हैं कि ये दवाई क्या हमेशा चलती रहेगी? ये एलईडी उन्होंने बताया कि कभी कम हो जाएगी और कभी बुखार आएगा तो दवा लेनी पड़ेगी, क्या इसका कोई और इलाज हो सकता है?
देखिए, अर्टिकेरिया थोड़ा समय तो लेता है निश्चित रूप से। एलोपैथी में जो आमतौर पर एंटी एलर्जिक दवाइयाँ दी जाती हैं उसकी वजह से वो थोड़े समय के लिए शांत हो जाता है। अगर बहुत वायलेंट है आपका डिजीज तो आप थोड़े समय के लिए एंटी एलर्जिक ले सकते हैं, लेकिन उससे ये अस्थायी रूप से नहीं जाएगा। अस्थायी रूप से इसके इलाज के लिए लंबे समय तक आपको होम्योपैथिक दवा लेनी पड़ेगी और उसके लिए आपके होम्योपैथ को आपके पूरे शरीर के विस्तार से लक्षण की आवश्यकता होगी। आप अपने नज़दीक के किसी भी अच्छे अनुभवी होम्योपैथ से मिलें, निश्चित रूप से एक अच्छे फॉलोअप के साथ आप इसका इलाज अगर लेंगे तो निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा।
दिनेश गुप्ता बिसनपुर साहबगंज से कहते हैं कि मेरे पीछे खुजली लगातार होती है, क्या आ, इसका कोई इलाज है?
दिनेश जी, खुजली की कई वजह हैं। या तो आपका स्किन हाइजीन अच्छा नहीं है, जो मैं समझ पा रहा हूँ। आमतौर पर देखिए स्किन डिजीज़ हो या ना हो, कभी-कभी हम इतनी जल्दी में होते हैं कि स्नान कर कर आए और भींगे बदन में हमने अंडर गारमेंट्स पहन लिया, फिर हम उसके ऊपर जीन्स चढ़ा ली और फिर तंग हालात में ही हम अपने दफ्तर पहुंचे, फिर वहां हमारे पास समय नहीं। तो इस तरह से आपका वो जो इलाका है, वो जो एरिया है, उसका एयर कांटेक्ट बहुत कम होता है, जिसकी वजह से फंगस पनप जाते हैं और ये फंगस खुजली, जलन या फिर इरप्शंस पैदा करते हैं। तो इसलिए एक तो हाइजीन को आपको शुद्ध करने की जरूरत है। मेरी दो सलाह है स्नान करते समय, एक तो जो अंडर एरिया है, जो ग्रोइंस का एरिया है, उसको आप बढ़िया से सुखा लें और एक अच्छी तेल की मालिश कर लें, या तो सरसों का तेल कर लें, सबसे बढ़िया, मैं उसको ज़्यादा प्रेफर करूंगा, उसकी सलाह ज़्यादा दूंगा, नहीं तो नारियल का तेल, ये दो तेल आप लगा लें। उसके बाद फिर आप अपने शरीर में अंडर गारमेंट्स पहने, फिर कपड़े पहने और शाम में आकर ज़्यादा से ज़्यादा देर तक जितना संभव है अपने शरीर को अंडर गारमेंट मुक्त रखें। एक लुंगी टाइप का जैसे साउथ में पहनते हैं लोग, इस तरह का अगर कपड़ा पहनते हैं, उस पर वहाँ हवा जाती रहेगी तो स्किन डिजीज की संभावनाएं कम होंगी।
तो डॉक्टर साहब, आपका ये कहना है कि हमारे शरीर को हवा की पर्याप्त आवश्यकता होती है, और साथ ही ये भी कि कई लोग जैसे गर्मी लगती है बहुत तो गीले गीले बदन ही बाथरूम से निकल आते हैं, हल्का सा कुछ कुर्ता या कुछ भी ऐसा पहनकर, तो वो जो है वो बहुत नुकसानदायक है।
बिल्कुल बिल्कुल। विनीता जी, हमारे शरीर का सबसे उपेक्षित भाग हमारा अंडर ग्रोइन एरिया होता है।
एरिया, हाँ जी।
हाँ, हम इसकी कभी ख्याल नहीं करते।
हम्म हम्म
आप खुद ही सोचिए ना कि पुरुष हो या स्त्री हो, अपने चेहरे की कितनी देखभाल करते हैं, उसकी खूबसूरती का पूरा ध्यान रखते हैं, लेकिन उन अंगों को हम बिल्कुल इग्नोर करते हैं।
हम्म हाँ।
यही वजह है कि वहां पर होने वाला इन्फेक्शन बहुत खतरनाक होता है।
जी।
तो थोड़ा सा उस पर ध्यान दें लोग, कुछ करना नहीं है।
अच्छा, एक और बात बताइए डॉक्टर साहब, कई बार लोग पाउडर लगाकर अपने शरीर का पसीना सुखाते हैं।
वो गलत है, वो बहुत गलत है।
जी।
पाउडर के बाद आपके पोर्स जो है वो ब्लॉक होने लगते हैं। जब भी पसीना आता है आने दीजिए, पानी पीजिए, पसीना को निकलने दीजिए।
हम्म
पसीना ऐसे ही नहीं निकल रहा, पसीना अंदर की गंदगी को लेकर बाहर आ रहा है, तो वो आपका दोस्त है, आने दीजिए, आप चिंता ना करें।
हम्म
हाँ, थोड़ा सा एक व्यवहार संबंधी दिक्कतें होती है, लेकिन उसके लिए आप दूसरा तरीका रखें, अच्छे अच्छे टॉवल्स रखें, दो तीन किस्म के टॉवल्स रखें, रादर की दो तीन किस्म के पाउडर रखते हैं, आप उसको सुखा लें, सूख जाएगा और निश्चित रूप से आपका शरीर स्वस्थ रहेगा।
हम्म हम्म जी। एक श्रोता हमारे साथ जुड़े हैं। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार।
नमस्कार मैडम, मैं विभूति बोल रही हूँ मुंबई से।
मैडम मेरा सर से सवाल दो है। एक तो मुझे ना पूछना था, मैं बीच में होम्योपैथी मेडिसिन ले रही थी, बट मुझे एलोपैथी दूसरी चीज़ के लिए लेना पड़ा, तो डॉक्टर ने मुझे होम्योपैथी मेडिसिन लेने से मना कर दिया। तो दोनों इंटरकनेक्टेड है या फिर उसका साइड इफ़ेक्ट होता है क्या अगर दोनों साइड में कंज्यूम किए?
ये तो पहला सवाल हुआ, दूसरा भी पूछ लीजिए, मैं इकट्ठा जवाब देता हूँ।
अच्छा सर, मुझे आपने इसके पहले जो दिया जवाब कि अंडर में प्रॉब्लम होते हैं, अंडर पार्ट्स में जो होते हैं, मुझे वहाँ पे ना छोटी छोटी फोड़ियाँ बार बार आती रहती है। मतलब मैं दिन में प्रॉपरली उसको क्लीन करती हूँ ऑल that, फिर भी मुझे फोड़ियाँ रिकर होती जाती है उसी जगह पर।
जी जी
और मेडिसिन ले रही हूँ वो एलोपैथी की, तब तक चला जाता है एक डेढ़ महीना, फिर वापस रिकर हो रहा है।
विभूति जी देखिए, दो बातें हैं। एक तो एलोपैथी होम्योपैथी के जो क्लैश हैं, सिस्टम के कोई क्लैश नहीं है, ये अपने अपने ईगो का सवाल है। अब कोई किसी डॉक्टर को लगता है, होम्योपैथ को लगता है एलोपैथी बंद कर दो, एलोपैथ को लगता है होम्योपैथी, मुझे ऐसा लगता नहीं, दोनों में बहुत फर्क है।
अच्छा।
एक मटेरियल डोज है, दूसरा बहुत ही डायनेमिक डोज है, तो ऐसा कोई क्लैश नहीं होता दोनों में, आप ले सकते हैं।
हम्म।
अगर चिकित्सक, आपके जो चिकित्सक है बहुत ज़्यादा आपत्ति करते हैं तो कुछ समय के लिए सस्पेंड कर दीजिए, लेकिन आप होम्योपैथी को छोड़िए मत, उसका लाभ मिलेगा। दूसरा जो आपने कहा कि देखिए स्किन का हाइजीन बहुत जरूरी है। अगर स्किन का हाइजीन सही है, वो जो दाने वगैरह निकलते हैं ना, वो इसलिए निकलते हैं कि हम उसकी लंबे समय तक उपेक्षा करते चले जाते हैं।
हाँ।
हमारा शरीर बहुत ईमानदार दोस्त है, वो पहले हल्के से लक्षण से इशारा कर देता है, लेकिन हम उसको इग्नोर करते हैं। उसके बाद फिर वो इतना नाराज हो जाता है कि वहां पे इरप्शंस आ जाएंगे, पस आ जाएंगे, खारिश होगी, जलन होगा और कभी-कभी वो लाइलाज हो जाएगा। ज़्यादातर लोगों के हिंदुस्तान में ज़्यादातर लोगों की यही समस्याएं हैं। उनका अंडर पार्ट जो है वो बहुत ही गंदा होता है, वहाँ पर एक्जिमाज होते हैं, उसको साफ रखिए तो निश्चित रूप से सुधार होगा, और ज़्यादा दिक्कत होगी तो दवाई ले लीजिए, होम्योपैथी बेस्ट है।
सर दवाई तो ली है मैंने, बट फिर भी वो जा ही नहीं रहा है वो दवाई
अच्छा डॉक्टर साहब,
वक्त लेता है, वक्त लेगा।
मैंने।
देखिए डिजीज दो दो चीजें होती है विभूति जी, एक तो जिसको बोलते हैं हम लोग डिजीज एक्साइटिंग फैक्टर और दूसरा होता है डिजीज मेंटेनिंग फैक्टर। मान लीजिए कि हमें जुकाम है और हम रोज आइसक्रीम खा रहे हैं और एसी में रह रहे हैं, ठंडा पानी पी रहे हैं, तो जुकाम कैसे जाएगा? तो एक्साइटिंग फैक्टर को अवॉइड करना होगा, जिन वजहों से वो बीमारी हुई उन वजहों को पहचान कर उससे आपको बचना होगा, एक। दूसरा उसका उपचार लंबे समय तक करना होगा। कभी कभी क्या होता है कि डिजीज काफी डीप लेयर पर, मतलब जैसे बोलते हैं ना एक्यूट डिजीज अब क्रॉनिक हो गया, यानी कि बहुत पुराना हो गया, तो पुराने बीमारी को जाने में वक्त तो लगता है, तो थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा और उसमें आपको किसी अच्छे एक्सपर्ट होम्योपैथ की सलाह लेनी होगी, ताकि उसको पता है कि इस बीमारी की क्या क्या बारीकियां हैं। कभी कभी बीमारी अपना जॉनेट चेंज कर लेता है, वो एक्यूट डिजीज किसी और दूसरे गंभीर रोगों में कन्वर्ट हो जाता है, तो उसका रिवर्सल कोई अच्छा एक्सपर्ट ही करा सकता है। तो थोड़ा धीरज रखें और एक अच्छे होम्योपैथ की सलाह लें, आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा।
डॉक्टर साहब, इसी बात से जुड़ा एक और प्रश्न मेरा भी है, जैसे कई बार डॉक्टर्स कह देते हैं कि आप होम्योपैथिक बंद कर दीजिए या आयुर्वेदिक ले लें या कोई भी और जिस पर आपको विश्वास है वो बंद कीजिए, तब एलोपैथिक शुरू कीजिएगा। अगर ऐसा होता है, मैं ये जानना चाहती हूँ क्या होम्योपैथिक से कोई साइड इफेक्ट्स होते हैं क्या?
देखिए, ये सूक्ष्म दवाइयां हैं, साइड इफेक्ट्स का तो सवाल ही नहीं है।
जी
200-250 साल से ये सिस्टम एग्जिस्ट कर रहा है। बाकी सभी बातों पर मैं बात कर सकता हूँ, इस बात पर तो अभी तक कोई प्रमाण आए ही नहीं।
जी।
तमाम तरह के प्रयोग हुए, इसके एडवर्स इफेक्ट पर वो हुए। मेडिसिनल एग्रावेशन एक अलग चीज़ होती है। कभी कभी क्या होता है कि लोग अपने आप सेल्फ मेडिकेशन करते हैं, किसी भी दवा की पोटेंसी बहुत ज़्यादा हो और उसकी कई सारी खुराकें एक साथ ले लें तो निश्चित रूप से वो जो शरीर के अंदर एक इमोशनल सिम्टम्स हैं वो एग्रावेट कर जाते हैं और उसकी वजह से कुछ इस तरह की परिस्थितियाँ उत्पन्न हो जाती है।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन साइड इफेक्ट जैसा कुछ नहीं होता, इसलिए इस बात के डर से लोग मुक्त हो जाएं और निश्चित रूप से होम्योपैथी को अपनाएं। हाँ, लेकिन एक एक्सपर्ट की निगरानी में तो ज़्यादा बेहतर है।
जी बिल्कुल। Radio Doctor में आप हैं आज दोस्तों डॉक्टर A K Arun के साथ, और आज का हमारा विषय है कि होम्योपैथिक के द्वारा हम अपनी इम्यूनिटी को बेहतर कैसे बना सकते हैं। जुड़े रहिए मेरे यानी कि विनीता बेदी के साथ कार्यक्रम radio doctor FM rainbow 102.6 पर।
आप सुन रहे हैं विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor.
आप हैं Radio Doctor प्रोग्राम में मेरे यानी कि विनीता बेदी के साथ, और आज हमारे साथ एक्सपर्ट हैं डॉक्टर A K Arun, सुप्रसिद्ध होम्योपैथ। और आज का विषय भी हमारा बहुत इंटरेस्टिंग है कि इम्यूनिटी को हम कैसे बेहतर बना सकते हैं होम्योपैथी के द्वारा। और डॉक्टर साहब, हमारे पास कई सारे संदेश आए हुए हैं, अब मैं थोड़े से संदेश लेना चाहती हूँ। एक मैसेज हमारे पास आया है अहमदाबाद से, इन्होंने अपना नाम नहीं लिखा है लेकिन उन्होंने ये कहा है कि हम नहीं लिखा है इन्होंने नाम, इन्होंने नाम लिखा है ललित, इनकी उम्र है चौंसठ साल और ये अहमदाबाद से हैं। ये कहते हैं कि सीनियर्स के लिए, सीनियर सिटीजन कहना चाह रहे होंगे कि उनके लिए आ, सबसे अच्छी आ, जो तकनीक है वो कौन सी है स्वस्थ रहने के लिए?
सबसे बेहतरीन तकनीक मैं होम्योपैथी की बात करूंगा, क्योंकि एक तो दवा इतनी सूक्ष्म है, दवा का कोई वजन नहीं, दवा का कोई बोझ नहीं हमारे शरीर पर, दवा की कोई खास कीमत नहीं, और इस उम्र में आपके शरीर को की इम्यूनिटी को बचाए रखने के लिए होम्योपैथी से बेहतर कुछ नहीं है। आप देखते होंगे कि लोग कहते हैं आयुर्वेदिक दवाओं में हैवी मेटल्स के सवाल खड़े हो रहे हैं, एलोपैथिक दवाओं में डिफरेंट ऑर्गन्स पर असर पड़ने वाली उन तमाम बातों की चर्चा हो रही है। होम्योपैथी में ऐसा कुछ भी नहीं है, बस आपको ज़रूरत है एक अच्छे होम्योपैथ की जो आपके लिए एक बेहतर दवा चुन सके। चूँकि ये विषय इम्यूनिटी का है, इसलिए मैं एक बात बहुत जिम्मेवारी से बताना चाहता हूँ अपने सभी श्रोताओं को कि होम्योपैथी की दवाइयाँ अपने आप में इम्यूनिटी बूस्टर है। होम्योपैथी का और कोई काम नहीं। आपने देखा होगा कोविड के दौरान कि अल्टीमेटली सारी सिस्टम ने घुटने टेक दिए और इम्यूनिटी पर बात आ गई कि इम्यूनिटी बढ़ाइए, इम्यूनिटी बढ़ाइए। और इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए आपने क्या किया? आपने आंवला का सेवन करना शुरू कर दिया, आपने नींबू का सेवन करना शुरू कर दिया, आपने सलाद खाने शुरू कर दिए। तो इसके लिए कोई बहुत कुछ करने की जरूरत नहीं है। बुढ़ापा एक तो आपका बहुत ही प्रीसियस उम्र है, उसमें आप जितनी दवाओं से बचेंगे, जितनी अनावश्यक आर्टिफिशियल चीज़ों से बचेंगे, उतनी आपकी इम्यूनिटी बरकरार रहेगी।
जी डॉक्टर साहब, अगला मैसेज पी कुमार का है नोएडा से। वो कहते हैं कि क्या लंबे समय तक होम्योपैथिक दवा सबल सेरुलता का सेवन हानिकारक हो सकता है?
बिल्कुल हानिकारक नहीं है, लेकिन आप क्यों सेवन कर रहे हैं, सबसे बड़ा सवाल यह है। हर चीज़ देखिए अनावश्यक, अब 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 रोटी खाने से कोई नुकसान नहीं होता, लेकिन ज़्यादा रोटी खाने से तो दिक्कत तो होगी, कुछ अपच तो हो ही जाएगा। तो अनावश्यक दवाओं का सेवन ना करें। आप जो दवा ले रहे हैं उसका रिव्यू करते रहें कि उसका कुछ फ़ायदा हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है। कभी कभी हम इस गलतफहमी में दवा लेते चले जाते हैं, फ़ायदा कुछ नहीं हो रहा। तो ये एक ज़रूरी चीज़ है, वैसे तो उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है।
जी अच्छा डॉक्टर साहब, शैली हमारी एक लिसनर हैं जिनका Delhi से मैसेज आया है, कॉन्स्टिपेशन के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन कोई है तो बताइए।
शैली जी, फिर वही बात, ऐसे कोई दवा नहीं हो सकती। कॉन्स्टिपेशन किन वजहों से हुआ? निश्चित रूप से आपके शरीर में पानी की कमी है, खास करके लार्ज इंटेस्टीन के इलाके में पानी कम जमा हो रहा है, तो ये तो एक पैथोजेनिक कंडीशन है, आपको अपने चिकित्सक से बात करनी पड़ेगी। दूसरा, बहुत सारे प्राकृतिक तरीके हैं, आप अपने बॉडी की आर्द्रता बढ़ाकर, अपने बॉडी के अंदर वाटर सिचुएशंस बढ़ाकर आप कॉन्स्टिपेशन को दूर कर सकते हैं। उसके लिए फाइबर्स खाने में बढ़ा लें, उसके लिए कुछ आप क्षारीय भोजन जिसको कहते हैं ना, वो आप बढ़ा लें, नॉन एसिडिक फूड्स को आप बढ़ा लें, तो निश्चित रूप से फर्क पड़ेगा। और एक बहुत ही कॉमन है इसबगोल, वो क्या होता है, भूसी ही तो है, तो इसबगोल लोग कॉन्स्टिपेशन में लेते हैं, आप एक आध बार लेकर देख लें, लेकिन उसके बाद अपनी जीवन शैली बदलें ताकि आपको दवा की जरूरत ही ना पड़े।
आप हैं विनीता बेदी के साथ, प्रोग्राम चल रहा है Radio Doctor और आज हमारे साथ होम्योपैथ एक्सपर्ट हैं डॉक्टर A K Arun. और डॉक्टर साहब, एक लिसनर हमारे साथ लाइन पर हैं, हम जल्दी से उनसे बात कर लेते हैं क्योंकि ये लास्ट सेगमेंट है हमारे इस कार्यक्रम का। हेलो।
हेलो हेलो हाँ जी हाँ जी वो सर से ना मेरे को ये पूछना है कि ये घुटने के नीचे काफ मसल्स में पेन रहता है आफ्टर टेकिंग मील, तो उसकी वजह से मैं डायबिटिक पेशेंट हूँ और हाइपरटेंसिव भी हूँ, तो मैं एलोपैथिक ट्रीटमेंट ले रही हूँ लेकिन मेरे को कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है इसका ना।
जी।
चलिए, आपका नाम मैं नहीं पूछता हूँ, मैं बस सीधे जवाब देता हूँ। घुटने के नीचे आ,
हाँ जी हाँ, नहीं ये काफ मसल्स है ना सर घुटने के नीचे।
मैं समझ गया, समझ गया। तो
हाँ जी, और वो काफ मसल्स का पेन ना मेरे को सर एंकल तक और टोस तक जा रहा है, ये फिंगर्स में भी बहुत दर्द होता है, तो डायबिटिक भी हूँ मैं और हाइपरटेंसिव भी हूँ, और चार साल से हो रहा है ये सर दर्द मुझसे।
मुझे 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 दो बातें बताएं। एक तो आपकी उम्र कितनी है, आपके शरीर का वजन कितना?
हाँ जी, सिक्सटी फोर सिक्सटी फाइव ईयर की हूँ मैं।
65 और वजन
हाँ जी, और वजन मेरा सिक्सटी के जी है सर।
60 केजी है। तो दो दो वजहें हो सकती हैं।
हाँ जी।
एक तो सेलुलाइटिस की समस्या हो सकती है, यानी कि आपका स्किन सख्त तो नहीं है, अगर आप काफ मसल्स को दबाती हैं तो बहुत वो पत्थर की तरह दिखता है, ऐसा नहीं?
हाँ जी। नहीं नहीं, पत्थर की तरह नहीं है, लेकिन मैं जब दबाती हूँ ना तो थोड़ा सा मेरे को लगता है कि ये कुछ हार्ड हो रहा है, मतलब ये।
अच्छा, हार्ड हो रहा है। तो एक तो सेलुलाइटिस की समस्या हो सकती है, मैं बिना देखे तो बता नहीं सकता।
हाँ जी। हाँ जी।
दूसरा, रक्त का दौरा, आमतौर पर डायबिटिक पेशेंट्स में शरीर के कई हिस्सों में खून का संचार कम हो जाता है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी।
तो आ, मैं समझता हूँ कि आपकी उम्र है तो उस हिसाब से आपके पोते या निश्चित रूप से पोता है ना, तो उसको कहिए कि आपके पाँव को दबाए थोड़ा थोड़ा, उससे क्या होगा कि वहाँ ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा और उससे शायद फर्क पड़ेगा।
हाँ जी। पोता भी है मेरा, टेन इयर्स का पोता। हाँ जी। हाँ जी। और सर ये ना खाना खाने के बाद होता है, तो मैं रात को सो नहीं पाती हूँ ये।
जी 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 वही होता है।
तो कुछ आप मील में मेरे को बता सकते हैं मैं क्या प्रिकॉशंस लूँ और क्या ना लूँ, मतलब ये?
खाने में तो सादा भोजन करिए। देखिए मैं तो आ, मेरी भी अच्छी खासी उम्र है, लेकिन मैं बिल्कुल सादा भोजन करता हूँ, तली हुई चीज़ें नहीं खाता, स्प्राउट्स वगैरह पे ज़्यादा रहता हूँ, फल सब्जियों को ज़्यादा, और मुझे आज तक तो कोई बीमारी नहीं हुई।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
हमारे इंश्योरेंस के सारे पैसे बेकार चले जाते हैं, प्रीमियम।
अच्छा। हाँ जी।
तो इसलिए आप उस एक तो उसकी मालिश करें, मालिश करने के बाद निश्चित रूप से मुझे लगता है कि वहाँ पर रक्त का संचार जब बढ़ेगा तो आपको आराम मिलेगा।
हाँ जी।
डॉक्टर साहब, इसके साथ ही अब हम आज का ये कार्यक्रम अपना यहीं समाप्त करेंगे।
जी, मैं बस एक छोटी सी बात कह दूं कि दिल में हजार गम हो मगर इसके बावजूद चेहरा तो सबके सामने शादाब होना चाहिए। इसी संदेश के साथ विनीता जी आपका और आपके दर्शकों का मैं शुक्रिया अदा करता हूं।
बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर A K Arun थे आज हमारे साथ Radio Doctor प्रोग्राम में। सुनते रहिए एफएम रेनबो 102.6।
अभी आप आकाशवाणी Delhi से विशेष फोन इन कार्यक्रम Radio Doctor सुन रहे थे। कार्यक्रम की प्रस्तुतकर्ता थी शालिनी मित्तल।